स्टार प्लस की सीरियल anupama में हमने अब तक देखा कि बापूजी anupama, समर, किंजल, देविका अनुज के घर पर आते हैं और बापूजी और जी के दोनों लड़ने का नाटक करते हैं और फिर कहते हैं कि मैंने अप्रैल फूल बनाया। आगे anupama और अनुज भी ऐसा ही करते हैं, दोनों लड़ते हुए नजर आते हैं और दोनों ही जीके और बापूजी सब देखकर हैरान होते हैं। तब अनुज और anupama कहते हैं कि जैसे आपने अप्रैल फूल बनाया वैसे मैंने भी बनाया। आगे वनराज को कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिलता है और वनराज काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है और काव्या आती है और कहती है कि तुम अपने आप को ऐसे हर्ट मत करो वी। तभी वनराज कहता है कि मुझे मालविका ने सिर्फ एक महीने का टाइम दिया था और ये पूरा एक महीना ख़त्म होने वाला है, मुझे एक भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिला है। आगे बापूजी कहते हैं जीके से कि आज मैं शादी का रिश्ता लेकर आया हूँ अपनी बेटी के लिए और अनुज खुश हो जाता है। आगे काव्या वनराज से कहती है कि तुम ज़ीरो से हीरो बनने चले थे, लेकिन अनुज हीरो बन गया है और काव्या बहुत सुनाती है वनराज को। और वनराज कहता है कि अगर तुम्हें मेरे टैलेंट पर और मेरे दिमाग पर शक है, तुम्हें लगता है कि मेरे पास कोई तुम्हारा फ्यूचर नहीं है, कोई सिक्योरिटी नहीं है, तो तुम जाओ ढूंढ लो किसी और को, लेकिन एक बात याद रखना, इस कहानी का हीरो मैं था और मैं ही रहूँगा। आगे हम देखते हैं कि जीके और अनुज anupama और पूरे परिवार की आरती करता है। ये देखकर anupama इमोशनल हो जाती है। आगे हम देखते हैं कि anupama और अनुज की शादी की बातें शुरू हो जाती हैं, जहां बापूजी कहते हैं कि मेरे घर से डोली विदा होगी, लेकिन यहाँ पर जीके कहते हैं उस घर से नहीं होगी क्योंकि उस घर में टॉक्सिक लोग हैं, जहर उगलते हैं। और बापूजी मनाने की कोशिश करते हैं लेकिन जीके नहीं मानते हैं। आगे हमें anupama और अनुज के बीच में क्यूट मोमेंट देखने को मिलता है। वहीं आगे हम देखते हैं कि शगुन की रस्में शुरू हो जाती हैं और anupama और अनुज खुश होते हैं। अब ऐसे में देखना यह है कि शगुन की रस्में तो हो चुकी हैं, क्या anupama और अनुज की शादी हो पाएगी? जानने के लिए देखना ना भूलें anupama। टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।